Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में प्राचीन काल में रसायन शास्त्र एवं भौतिक विज्ञान के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, भारत प्राचीन काल से ही रसायन शास्त्र एवं भौतिक विज्ञान में सबसे आगे रहा है और हमें काफ़ी कुछ देखने को प्राचीन काल से ही मिलता है। ठीक है, तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी पहुंच सके, और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास विषय की अच्छे से तैयारी कर सकें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं प्राचीन काल में रसायन शास्त्र एवं भौतिक विज्ञान। सबसे पहले पढ़ते हैं रसायन शास्त्र के बारे में। प्राचीन भारत में रसायन शास्त्र तकनीक का सहायक न होकर औषधि शास्त्र की दासी था, जिस कारण इसका स्वतंत्र विकास नहीं हो सका। प्राचीन रसायन शास्त्र रस विद्या अथवा रसशास्त्र के नाम से जाना जाता है। रसा रसायनज्ञों ने मध्ययुगीन यूरोपियनों के समान मूल धातु को स्वर्ण में स्वर्ण में रूपांतरण करने की तकनीक में दिलचस्पी नहीं ली तथा अपना ध्यान अधिकांशतः औषधियों, आयुर्वर्धक रसायनों, वाजीकरों, विषों एवं उनके प्रतिकारों आदि के बनाने पर ही केंद्रित किया। ये रसा ये रसायनज्ञ विचूर्णन तथा आसवन जैसी सामान्य प्रतिक्रिया प्रक्रिया द्वारा विविध प्रकार के अम्ल, क्षार तथा धातु लवण बनाने में सफल भी हो गए। उन्होंने एक प्रकार की बारूद का भी आविष्कार कर लिया था। प्राचीन ग्रंथों में रस विद्या को पराविद्या कहा गया, जो तीनों लोकों में दुर्लभ तथा भोग और मुक्ति प्रदान करती है। भारतीय परंपरा में बौद्ध दार्शनिक नागार्जुन को रसायन रसायन का नियामक माना गया है। ठीक है, तो जो रसायन शास्त्र है उसका नियामक किसे माना गया है? नागार्जुन को, जो कनिष्क का समकालीन था। संभव है इस नाम के कुछ और आचार्य भी बाद में हुए हों। ह्वेनसांग के अनुसार नागार्जुन दक्षिण कौशल में निवास करते थे। वे रसायन शास्त्र में सिद्ध थे तथा उन्होंने अत्यंत लंबी आयु देने वाली एक सिद्ध वटी का आविष्कार किया था। सोने, चांदी, तांबे, लोहे आदि के भस्मों द्वारा उन्होंने विविध रोगों की चिकित्सा का विधान भी प्रस्तुत किया था। पारा की खोज उनका सबसे महत्वपूर्ण आविष्कार था, जो रसायन के इतिहास में युगांतकारी घटना है। संभव है नागार्जुन के शिष्यों ने इस विद्या को संरक्षित रखा हो, लेकिन हमें इससे संबंधित कोई ग्रंथ नहीं मिलता। महर्षि कणाद के वैशेषिक दर्शन में भी रासायनिक प्रक्रिया की कल्पना की गई है। मेहरौली स्थित लोह स्तंभ इस बात का जीता जागता प्रमाण है कि प्राचीन भारतीय वैज्ञानिक धातु विज्ञान में अत्यंत निष्णात थे। जिस समय पश्चिमी विश्व में भी लोहा बनाने की विधि का अधूरा ज्ञान था, भारतीय धातु शोधकों ने इस लोहा स्तंभ को इतनी निपुणता से बनाया कि पिछले डेढ़ हजार वर्षों से धूप और वर्षा में खुला खड़ा होने पर भी इसमें किसी प्रकार की जंग नहीं लगने पाई है। इसकी पॉलिश आज भी धातु वैज्ञानिकों के लिए आश्चर्य की वस्तु है। कई शताब्दियों तक इतने बड़े लोहा स्तंभ का निर्माण मानव कल्पना से परे था। ठीक है, ये था रसायन विज्ञान। अब पढ़ते हैं हम भारत में भौतिक विज्ञान। भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में प्राचीन भारतीयों की उपलब्धियां अपेक्षाकृत सीमित हैं। भौतिकी विषयक भारतीय विचार धर्म एवं अध्यात्म के साथ घनिष्ठ रूप से संबंधित थे, अतः इस शास्त्र का स्वतंत्र रूप से विकास नहीं हो पाया। आधुनिक भौतिकी का सर्वप्रथम सिद्धांत परमाणुवाद है। भारत में इस सिद्धांत का अस्तित्व बुद्ध काल अर्थात ईसा पूर्व छठी शताब्दी में ही दिखाई देता है। बुद्ध के एक समकालीन पकुधकात्यायन ने यह बताया कि सृष्टि का निर्माण सात तत्वों पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, सुख, दुख तथा जीव से मिलकर हुआ है। इनमें कम से कम चार तत्वों का अस्तित्व सभी संप्रदाय स्वीकार करते हैं। आस्तिक हिंदुओं तथा जैनियों ने इसमें आकाश नामक पांचवा तत्व जोड़ दिया तथा इस प्रकार के पंचतत्व सृष्टि रचना अथवा मानव शरीर के रचनात्मक तत्व स्वीकार कर लिए गए। भारत में परमाणुवाद का संस्थापक वैशेषिक दर्शन के प्रवर्तक महर्षि कणाद, जो ईसा पूर्व छठी शताब्दी को माना जाता है, जिन्होंने भारत में भौतिक शास्त्र का आरंभ किया। उनका कहना है कि समस्त भौतिक वस्तुएं परमाणुओं के संयोग से ही बनती हैं। तत्व के सूक्ष्मतम एवं अविभाज्य कण को परमाणु कहते हैं। दो परमाणुओं का प्रथम संयोग द्वैणुक कहा जाता है। यह अणु ह्रस्व तथा अगोचर होता है। तीन द्वैणुक मिलकर त्रिणुक का निर्माण करते हैं। परमाणुओं के संयोग का यह क्रम तब तक चलता है जब तक कि पृथ्वी, जल, तेज तथा वायु महाभूत उत्पन्न नहीं हो जाते। परमाणु नित्य एवं अविभाज्य होते हैं। उन्नीसवीं शताब्दी के वैज्ञानिक जॉन डाल्टन को परमाणुवाद के सिद्धांत का प्रतिपादक माना जाता है, किंतु इनके शताब्दियों पूर्व भारतीय मनीषियों द्वारा इसकी कल्पना की जा चुकी थी। भारतीय परमाणुवाद यूनानी प्रभाव से मुक्त था, क्योंकि बुद्ध के ज्येष्ठ समकालीन पकुधकात्यायन जिन्होंने सर्वप्रथम परमाणुओं की कल्पना की थी, यूनानी डेमोक्रिटस के पहले हुए थे। भारतीय परमाणु सिद्धांत परीक्षण पर आधारित न होकर अंतर्दृष्टि एवं तर्क पर आधारित थे। इसी कारण उन्हें विश्व में मान्यता नहीं मिल सकी। तथापि ये विश्व की भौतिक संरचना अद्भुत कल्पनात्मक व्याख्याएं हैं जो कई अर्थों में आधुनिक भौतिकी अनुसंधानों से समता रखती हैं। ठीक है, तो ये थे भारत के भौतिक और रसायन संबंधी आविष्कार। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत धन्यवाद और इसी प्रकार से हम आपको और भी नए नए वीडियो इस YouTube channel India old days पे दिखाएंगे। तो बने रहें YouTube channel India old days पे।